तो क्वेश्चन नंबर आपकी किताब का तीन। <clears throat> चलिए एक एक करके पढ़ते जाते हैं और करते जाते हैं। पहला कहता है ओपनिंग स्टॉक है हमारा दस रुपए वाला। और पहले देखिए क्वेश्चन हर किसी को विजुअल है, कमेंट में बता दीजिए फटाफट, क्या क्वेश्चन आपको विजुअल है सभी बच्चों को? क्वेश्चन विजुअल है, मुझे तो दिख रहा है यहाँ पे कि डिस्प्ले पे नजर आ रहा है। पवन, नेहा, निशा, बता दीजिए आपके क्वेश्चन आपको विजुअल है। और बुक होगा तो फिर तो दिक्कत ही नहीं है क्वेश्चन की, क्योंकि आपके पास क्वेश्चंस होंगे। आइए <clears throat> क्या कहता है, एक जनवरी को हमारे पास ओपनिंग स्टॉक है, तो हम फर्स्ट जैन को काम कर लें, एक जनवरी, एक एक को ओपनिंग स्टॉक। सर ये ब्लैंक हो जाएगा, है ना, ये भी सर ब्लैंक हो जाएगा। सर ओपनिंग में कितने हमारे पास दो सौ यूनिट और दस रुपए वाले, तो मतलब कितने रुपए का सामान है हमारे पास, दो हजार, ये टोटल है। चलिए आगे कहता है दस जनवरी को मैंने परचेज कर लिया, तो दस जनवरी को आपने अगर परचेज किया है तो आप रिसिप्ट लिख सकते हैं, परचेज लिखा है तो आप परचेज भी लिख सकते हैं। सर कितने यूनिट खरीदे आपने, चार सौ यूनिट खरीदे, और कितने वाले, बारह, कितने रुपए के हो गए, फोर्टी एट हंड्रेड। सर अब हमारे पास दो प्रकार के स्टॉक, दो टाइप के हो गए, दो सौ और चार सौ, ये दस वाले, ये बारह वाले, ये दो हजार और ये फोर्टी एट हंड्रेड। यहाँ कहता है विड्रॉल, विड्रॉल का मतलब है इशू करना, ठीक है, विड्रॉल का क्या मतलब है यहाँ पे, इशू करना। तो विड्रॉल कितने किए, पाँच सौ। विड्रॉल का मतलब है इशू करना। किस डेट पे विड्रॉल किए हमने, फरवरी बारह, यानी बारह दो को। तो आपका इशू करना लिख दो यहाँ पे सिंपल, ये ब्लैंक रह जाएगा। और आपने इशू कितने किए, पाँच सौ। तो पहले चार सौ रुपये नए वाला जाएगा, क्योंकि LIFO का कंडीशन यही है कि नए वाला पहले बेच दो। तो चार सौ तो नए वाले में से चले जाएगा बारह वाला रेट, और सौ चला जाएगा पुराने वाला दस वाला रेट। तो अड़तालीस सौ ये निकल गए और एक हजार ये निकल गए। अब जो हमारे पास बचा सौ यूनिट बचा है मात्र, और वो भी दस वाला, तो बच गए हमारे पास हजार। इसके बाद सोलह तारीख को फिर खरीदारी कर ली हमने, सोलह दो को आपने परचेज कर लिया, सोलह तीन को परचेज कर लिया, और सोलह तीन को परचेज करा तीन सौ यूनिट, तो ये आ जाएगा तीन सौ, और कितने वाला ग्यारह, तो कितने हो गए तैंतीस सौ, ठीक है। इशू जो किया आपने नहीं किया तो ब्लैंक छोड़ दोगे। अब हमारे पास सौ यूनिट हो गए और तीन सौ यूनिट हो गए, ये दस वाले और ये ग्यारह वाले, इसका कीमत एक हजार, इसका कीमत तैंतीस सौ, ठीक है। इसके बाद उन्नीस तारीख को सेल कर दिया दो सौ, तो उन्नीस तीन को हमने इशू कर दिए, कितने करें, कितने यूनिट बेचे, दो सौ। तो दो सौ जब बेचे तो अब किसमें से जाएगा, तीन सौ वाले में से जाएगा हमारा। तो दो सौ बेच दिए हमने, इस वाले में से जाएगा क्योंकि लेटेस्ट तो यही है नए वाला। तो ग्यारह के हिसाब से हो गए बाईस सौ रुपए। अब हमारे पास सौ ये बच गए और सौ ये बच गए, ये बच गया दस वाला, ये ग्यारह, इसकी कीमत एक हजार, इसकी कीमत ग्यारह सौ। समझ रहे हो बात को? चलिए इसके बाद कहता है उन्नीस तारीख को सेल कर दिया, उन्नीस को सेल हो गया, फिर तीस को हमने रिसिप्ट कर दिया, तीस को तीस जून, ये उन्नीस पांच है और ये तीस छह है। आपने क्या करा इस दिन, परचेज या रिसिप्ट कह लो। कितने यूनिट, सौ यूनिट, कितने वाले, पंद्रह, तो हो गए पंद्रह सौ। अब हमारे पास तीन तरीके का स्टॉक हो गया, सौ, सौ और सौ, ये दस, ग्यारह और पंद्रह, तो एक हजार, ग्यारह सौ और पंद्रह सौ। सवाल में यही बोला गया था, कहता है फॉलोइंग अप्लाइंग इन्वेंट्री, कहता है, कहता है कि कैलकुलेट कॉस्ट, <clears throat> कहता है calculate cost of good sold and ending the inventory. तो sir cost of good sold क्या होगा, इसका टोटल, इशू वाले का टोटल कर दो, तो ये हो जाएगा हमारा, चलिए। चलिए लिखते हैं, कॉस्ट ऑफ जो सामान आपने बेचा है उसका कीमत कितना है, तो इसका टोटल कर लेंगे सर। टोटल क्या आ रहा है बताइए, टोटल क्या आ रहा है? चलिए ऐसे लिख लेते हैं सर, अड़तालीस सौ एक हजार, अड़तालीस सौ, एक हजार और बाईस सौ, आठ हजार। तो ये आ गया हमारा आठ हजार। सर क्लोजिंग इन्वेंट्री पूछा है, तो क्लोजिंग एंड में इन्वेंट्री क्या रह जाएगा सर? एक हजार प्लस ग्यारह सौ प्लस पंद्रह सौ यानी छत्तीस सौ। क्लोजिंग इन्वेंट्री इज छत्तीस सौ। तो लीजिए हमारा ये सवाल हो जाता है कंप्लीट। बताइए किसी को डाउट? बुक में आंसर दे रखा होगा, देख लो बुक में किस तरीके से आंसर दे रखा है। किसी बच्चे का डाउट है तो पूछे, नहीं तो हम अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। दिखाओ दे रखा है, कैसे दिया, अलग से करा है उसमें, हम उसी में कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। छत्तीस सौ और आठ हजार। पीरियोडिक वाला भी इसमें था क्या? नहीं, इसमें तो सिर्फ परपेचुअल है। बुक वालों ने अपनी मर्जी से पीरियोडिक निकाल दिया। पीरियोडिक तो बाद में करेंगे लास्ट में। किसी भी स्टूडेंट को डाउट क्लियर है? यस या नो में बताइए, आगे बढ़े ताकि हम। क्लियर है सबको? सिंपल क्वेश्चन, कैलकुलेट गेन और प्रॉफिट। चलिए यहां पे आपको गेन और प्रॉफिट कैसे निकालना है, क्योंकि सेल्स जो कर रखा है उसका भी रेट गिवन है। कौन सा मेथड है? इसने LIFO से भी बोला, FIFO से भी बोला, और बोलता है कि यूजिंग ईच ऑल्टरनेटिव और वेटेड से भी बोला है। तो मैं इसको एक से करके दिखा देता हूं। अब बताइए LIFO से करके दिखाऊं या FIFO से या वेटेड से? आप जो भी बोलेंगे मैं उससे कर दूंगा। फिर आपने करना क्या है सर? फिर आपने कुछ नहीं करना, फिर आपने सिर्फ और सिर्फ उसको उसी के अकॉर्डिंग करते जाना है। आ जाइए, थोड़ा सा काम आसान हो जाता है, फॉर्मेट बनाने नहीं पड़ते इसमें। ठीक है सर, ये टोटल है, ये क्वांटिटी है, ये रेट है, ये टोटल है। तो बताएं आप किससे किया जाए, आप बताइए फटाफट। वेटेड, LIFO, FIFO, वेटेड से। चलो मैं वेटेड से कर देता हूं, आपने बोला वेटेड से तो मैं वेटेड से कर देता हूं, ठीक है। और बाकी के आप कर लोगे LIFO और FIFO. सबसे पहले हमें गिवन है कि हमने बॉट किया है बारह हजार, कितने का? बीस रुपए का। कब खरीदा है मैंने? सितंबर वन को, एक नौ को मैंने परचेज किया है सर। परचेज किया है, कितने का परचेज किया है सर और कितने यूनिट? बारह सौ यूनिट। कितने वाला? बीस वाला। तो कितने हो गए?
चौबीस हजार। सर ये आ गया हमारा बारह सौ बीस वाला, यानी चौबीस हजार। ठीक है, फिर हमने खरीद लिया चार सौ यूनिट चौबीस वाला। कब खरीदा सर? दस नौ को। कितने परचेज किए? चार सौ। कितने वाले? चौबीस वाले। तो कितने हो गए? नौ हजार छह सौ। अब टोटल कैसे करेंगे एवरेज में? ये बारह सौ और ये चार सौ कितने हो जाएंगे? सोलह सौ। अब ये सोलह सौ जो हो गए, अब इसका रेट टोटल कर देंगे। कैसे करेंगे टोटल? चौबीस हजार प्लस छियानवे सौ यानी तैंतीस हजार छह सौ। अब कुछ बच्चे पूछ सोच सकते हैं सर ये कैसे आ रहा है, तो एक इसको मैं इसके साथ ऐड कर रहा हूं, ठीक है, इसके साथ मैं ऐड कर रहा हूं। अब रेट निकलेगा सोलह सौ, ये आ गया इक्कीस रुपए, एग्जैक्ट ठीक ठाक रेट आ गया इक्कीस रुपए। फिर आगे कहता है कि बारह सौ यूनिट बेच दिए, लेकिन मजे की बात इसमें कितने रुपए में बेचा ये भी कह रखा है। और पिछले सवाल में देखोगे कितने का बेचा ये नहीं कहता, सिर्फ बोलता इतने बेच दिए। तो यहाँ पे जितने का बेचा है वो नहीं लिखना आपने, आपने इशू जितने पे कर रखा है, जो कॉस्ट आया वो बेचने का लास्ट में टोटल करेंगे। तो सर आपने कितने यूनिट इशू कर दिए? चार सौ। कब कर दिए चार सौ सर? बारह तारीख को। तो बारह नौ को इशू कितने, ये तो नहीं रहेगा, चार सौ। किस रेट का? इक्कीस रुपए। इक्कीस का बेचना है, तीस का मत बेच देना। तो एटी फोर हंड्रेड। ठीक है, समझ में आ रहा है? यानी हमें इशू तो प्राइस चाहिए ही नहीं, वो सिर्फ प्रॉफिट निकालने के लिए प्राइस चाहिए होगा। बचे कितने हमारे पास? सोलह सौ, चार सौ चले ही गए, तो बारह सौ बचे इक्कीस वाले, तो बारह सौ पच्चीस दो सौ। ठीक है, आगे चलो। सितंबर के बाद हमारा आ जाता है चौदह सितंबर को हमने फिर खरीद लिया छह सौ। चौदह सितंबर को हमने परचेज कर लिया, कितने कर लिए? छह सौ। कितने रुपए का? तीस रुपए का, तो यानी अठारह हजार। अब हो गए बारह और छह अठारह सौ, और अठारह और पच्चीस दो सौ, अठारह हजार प्लस पच्चीस दो सौ, ये हो गया तिरतालीस दो सौ। रेट आ गया डिवाइडेड बाय अठारह सौ, चौबीस रुपए का रेट आ गया। ठीक है, इसके बाद फिर सोलह तारीख को इशू कर दिए आठ सौ। सोलह तारीख को हमने इशू कर दिए, कितने कर दिए हमने? आठ सौ। किस रेट के जाएंगे? चौबीस इंटू में आठ सौ।
क्वेश्चन वाला रेट हम नहीं लेंगे, ठीक है। इसके बाद 18 में से 800 चले गए तो 1000 इंटू 24 यानी 24,000, ठीक है। चलिए फिर खरीद लिया 20 सितंबर को 600, तो 20 सितंबर को हमने खरीद लिए परचेज कितने सर? 600। किस भाव के खरीदे हमने? 40, तो 6 चौके 24,000। अब देखा जाए तो हमारा कितने बन गए? 1000 और 6, 1600। रेट कितना आ गया? ये 48,000 का हो गया, तो 48,000 डिवाइडेड बाय 1600, रेट निकल के आया 30 रुपए का। फिर हमने 25 तारीख को बेच दिए 700 यूनिट, 25 तारीख को हमने बेच दिए यानी इशू कर दिए, कितने हमने बेच दिए? 700। किस रेट के बिकेंगे? 30। कितने के बिकेंगे? 21,000। बचे कितने? 1100। किस रेट के? 30। तो कितने आ जाएंगे? 33,000। ये तो हो गया। तो पहला पॉइंट आप बताइए हमें alternative gross profit during the September. तो सबसे पहले हमें cost of goods, gross profit क्या होता है? Gross profit is equal to sales minus में COGS, यानी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। ये आप बहुत पहले से सीखते आए, 11वीं में भी सीखा है आपने, 12वीं में भी कई बार रेशो वाले चैप्टर के अंदर किया होगा, ठीक है। तो ये होता है। सर सेल्स कैसे आएगा? चलिए सेल्स लिख लेते हैं। सर सेल्स हमने किया कितने? 400 यूनिट। सर इस 400 यूनिट को जो सवाल कहता है बेचने को 30 रुपए से, फिर सेल्स किया हमने 800, जो सवाल कहता है बेचने को 40 के हिसाब से, फिर सेल्स कितने किए हमने 700, सवाल कहता है बेचने को 50 के हिसाब से, तो टोटल सेलिंग वैल्यू आ जाएगी। तो टोटल सेलिंग वैल्यू कैसे आ जाएगी? 400 इंटू में 30, 12,000, 32,000 और 35,000। तो टोटल सेल आ गया 12,000, 32,000, 35,000, 79,000। और कॉस्ट कैसे निकालते हैं? इसका टोटल करके। तो कॉस्ट कैसे आ जाएगा सर? 8400, 19,200, 21,000। कॉस्ट आ गया सर 48,600। तो क्या हमें सेल भी पता चल गया, हमें कॉस्ट भी पता चल गया, क्या प्रॉफिट नहीं निकाल पाएंगे? निकल जाएगा। तो सिंपल सी बात है, प्रॉफिट निकलेगा हमारा, प्रॉफिट निकलेगा हमारा 79 माइनस में 48,600 माइनस में ये आ गया 30,400 का, 30,400 का। चेक कर लीजिए आप, ठीक है, क्लियर है।
मैंने किस मेथड से कर दिया आपका? मैंने वेटेड मेथड से कर दिया है। वेटेड के बाद आपने FIFO से ऐसे ही करना है, LIFO से ऐसे ही करना है, हो जाएगा ये भी। चलिए सिक्स है पीरियोडिक Inventory सिस्टम, FIFO से भी, LIFO से भी, वेटेड से भी, ये होमवर्क में दिया जाएगा आपको। होमवर्क क्यों दिया सर होमवर्क में? आपको पता ही अभी हमने किया है, तो एक क्वेश्चन होमवर्क में दे देंगे, ज्यादा सवाल है नहीं। इसके अंदर last in first out basis और वेटेड एवरेज कैलकुलेट। अब जब कभी भी आपको बोला ना जाए कि कौन सा मेथड है तो आप हमेशा परपेचुअल Inventory सिस्टम फॉलो करोगे, ठीक है। कुछ भी नहीं बोला जाए, जैसे इस सवाल में मेरे हिसाब से कहीं बोला नहीं गया, तो हम कौन सा मेथड फॉलो करें? परपेचुअल। तो ये भी क्या रहेगा आपका? हाँ, ये भी क्या रहेगा आपका? होमवर्क। आठवां क्वेश्चन, ये मैं कराऊंगा, इसको नहीं करना, ये मैं कराऊंगा। नौवां क्वेश्चन सर, ये भी रहेगा आपका होमवर्क। अभी काफी सारे होमवर्क मिल जाएंगे इसमें। दसवां क्वेश्चन सर, ये भी रहेगा आपका होमवर्क। बहुत आसान चैप्टर है ये। ये भी सर क्या रहने वाला है? होमवर्क। सर ये भी, चलिए ये मैं बता दूंगा। इसमें थोड़ा सा बैलेंस शीट वगैरह दे दिया, सेल्स दे दिया, जनरल कॉस्ट दे दिया, प्रॉफिट दे दिया, पूछता है FIFO method, weighted average method से वैल्यूएशन निकालना है, ये मैं बता दूंगा। बारह, दो क्वेश्चन हो गए मेरे बताने वाले। ये भी क्या रहेगा आपका होमवर्क FIFO के हिसाब से। सर ये भी क्या रहेगा आपका? हाँ, कैरिज इनवर्ड, ये मैं करा दूंगा, इसको रहने देंगे, जो मैं कराऊंगा कुछ कॉन्सेप्ट बता के मैं करा दूंगा। ये भी मैं कराऊंगा। इसके अंदर क्या आ गया हमारा? इशू रिटर्न आ गया, इशू रिटर्न आ गया। ये क्या रहेगा सर? होमवर्क। मैं पहले एक बार होमवर्क के चेक कर लूं, एक मिनट आते हैं। ये भी रहेगा होमवर्क। आज होमवर्क ही होमवर्क है आपके लिए। ये भी होमवर्क सर, ये भी होमवर्क, ये मैं कराऊंगा। इसमें नॉर्मल लॉस आ गया, ठीक है, ये मैं कराऊंगा। आप भी नोट करते जाएं, ऑनर्स प्रोग्राम में बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, अलग नहीं होगा। ये भी होमवर्क। चलिए आप बताएं कौन सा पूछ रहे हो?
डैमेज स्टॉक कहाँ दे रखा है? अच्छा रिटर्न है, इसमें रिटर्न है, ये भी रहने दीजिए, रहने दीजिए, ये हो जाएगा। क्या ये सारे क्वेश्चन आप होमवर्क में कर लेंगे? हो जाएगा, टिक कर लीजिए, जितने बच्चे लाइव हैं वो भी टिक कर लें। कृष्णा, आदेश, पवन, जिया, जितने भी बच्चे हैं लाइव में वो सभी कर लें इसे नोट होमवर्क में।